हलो किशान भाईो श्वागत है आपका आपके अपने अग्रिकल्चर वर्ट चैनल पर किशान मित्रो इस समय की खेती में जैसा कि हम कीडों से बहुत जादा परिशान रहते हैं और साथ ही अपना पैदवार कम हो जाती है धोप की वज़े से कहीं कीडों की वज़े से हमारे कल काव में अपने खेत में जितने भी कीटाड इस टाइम होते हैं अपने पाउदों में जादतर भुन का जो है वो खासका परिशान करता है जो अपनी नई कल्लेदार अपनी तोरह हो या लौकी हो या कद्दू हो कोई भी नई बतिया निकलती है उस पे अटेक कर देते हैं औ पर हमारा जो फल होता है वो नहीं लग पाता है तो किसान मित्र तो आप मैंने एक साल पहले आपको एक दवाई बताई थी वो हो सकता है आपके छेत में ना मिले या बहुत कम उसकी उपलबदता होती है तो मैंने दूसरी जो है सेम बढ़िया कंपनी की यह देख सकते हो किसान मित्रों भारत की यह सित्ता में नामक केमिकल इसमें पाया जाता है भारत कंपनी की है और इसको आप आसानी से कहीं न कहीं आप आसानी से ले सकते हैं इसमें 20 परसेंट यह जो केमिकल है यह पाया जाता है और एक केमिकल बहुत ही आसानी से आपको एक ही स्प्रे में खतम कर देगा एक टंकी में अब इसकी मात्रा की बात कर लेते हैं कि सामित्रों 15 लिटर की टंकी होती है उसमें आप 15 ग्राम के आसपास ही पाउडर डाले और आसानी से आप इसको छिड़काओ करें और एक ही छिड़काओं में आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा इस जो है गर्मी इतनी ज़्यादा पड़ रही है तो यह भुनगा जो होता है अपने खेत में वो जो है लगातार आपको देखने को मिलता रहेगा तो अगर आप अपने खेत में अच्छे से अच्छा मतलब तुरे लोंकी का सेप और आकार देखना चाहते हैं तो हर हट्ते 5-10 रुपए का अंतर रहता है तो आप 5-10 रुपए की बात न चोड़ कर आसानी से इसको लेकर अपने खेत में डालें किसान मित्रो जैसे ही छोटी बतिया होती है उसमें यह भुनगे अपना प्रभाव दिखा देते हैं तो इसकी वज़े से हमारी तुरे हो या लोंकी हो जब उसमें दाग पड़ जाते हैं तो आप 10-20 रुपए का मोह न करते हुए आप इस दवाई को डालें और अच्छे से अच्छा अपना फल फ्रूट जो है सबजी है वो अच्छी से अच्छी तयार करें बजार में उसी की डिमांड होती है जिसका सबसे अच्छा सबजी ह होता है तो किसान भाईयों जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहें और अच्छी से जानकारी आप आते रहेंगे धन्यवाद किसान भाईयों